चलिए दोस्तों, आज मैं आपको एक्सेल में बताने वाला हूँ रैंक फॉर्मूला। रैंक अभी तक आपने बेसिक लेवल पे करा होगा, आज मैं आपको थोड़ा एडवांस लेवल पे बताने वाला हूँ। देखो रैंक में क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा है कि हमने रैंक निकालना है। मान लो आपके पास हज़ारों स्टूडेंट हैं, हज़ारों स्टूडेंट के अलग अलग मार्क्स होंगे, तो हमने ये चेक करना है कि टॉप पोजीशन पे कौन आया, ठीक है ना। अब हम एक एक करके तो कर नहीं सकते, एक एक करके करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, और हम उसको थोड़ा एडवांस लेवल पे कर देते हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक डेटाबेस बना रखा है जिसमें मैंने स्टूडेंटों के नेम और इनके मार्क्स ले रखे हैं। अब देखो मैं करूँगा क्या, एक बार फॉर्मूला लगाऊंगा और डायरेक्टली खींच लूँगा, ठीक है। तो ये वर्क कैसे करता है ये भी मैं आपको बताऊँगा। यहाँ पे हमने लिखा रैंक, रैंक फॉर्मूला, किसका रैंक, धीरज का, कॉमा किस में से, इन सब में से। वैसे नॉर्मली होता क्या है, आपने लगाया इसका फिर पोजीशन आया, अगर हम इसको खींचेंगे नॉर्मली तो ये हमारा पूरा का पूरा आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। देखो सारे के सारे वन आ रहे हैं। अभी ऐसे होता कैसे है, देखो मेरे को क्या करना है, धीरज का रैंक निकालना है सब में से, राधा का निकालना है सब में से, अनमोल का निकालना है सब में से, ठीक है, जयदेव का निकालना है सब में से, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अभी नॉर्मली खींचा हमने तो इसका सेल एड्रेस चेंज हो गया, देखो सी फाइव से लेकर सी सेवनटीन तक, सी सिक्स से लेकर सी एटीन तक, और यहाँ पे देखोगे तो यहाँ से निकाल रहा है यहाँ तक, ठीक है, यानी कि नॉर्मली खींचने से गलत हो जाएगा। तो हम इसमें फिक्स करते हैं, हम चाहते हैं कि जो इसका सेल एड्रेस है वो चेंज नहीं होना चाहिए, तो इसके लिए हम रैंक लगाते हैं, धीरज का रैंक कॉमा इन सब में से, जो ये सब वाला है ये एफ फोर से फिक्स कर दो। कीबोर्ड में आपका फंक्शन की होती है टॉप में F one, F two, F three, F four, तो आपको एफ फोर प्रेस करना है, सारे नहीं प्रेस करना है, एफ फोर प्रेस करना है, ठीक है ना। ये गलत हो गया, सब में से एफ फोर प्रेस करा, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। अब हम क्या करेंगे, कोने पे जाएंगे, खींच सकते हैं हम इसको। अब देखोगे तो हमारा एकदम एक्यूरेट आ गया। अभी भी देखो एक प्रॉब्लम और है, वन यहाँ है, टू यहाँ है, थ्री कहीं और है, फोर कहीं और है। हम चाहते एक सॉर्टेड ऑर्डर में आना चाहिए, तो आप क्या करोगे, पूरे को सिलेक्ट करोगे, सॉर्ट एंड फिल्टर में जाके यहाँ पे लिखा है स्मॉल टू लार्जेस्ट, देखोगे कितना आसान था, one two three four five six seven eight, इस तरीके से हमारा एक सॉर्टेड ऑर्डर में रैंक आ गया, ठीक है। वही चीज़ डिसेंडिंग ऑर्डर में भी करना है, सॉरी ये डिसेंडिंग ऑर्डर, ये असेंडिंग ऑर्डर में, यहाँ पे रैंक। अब देखो यहाँ पे क्या था कि जो सबसे हाईएस्ट मार्क्स लाएगा वो फर्स्ट आएगा, जबकि यहाँ पे क्या है जो सबसे कम टाइम में रेस पूरी करेगा वो फर्स्ट आएगा। मैं बार बार नहीं करूँगा, मैं शॉर्ट तरीके से बताऊँगा आपको, ठीक है ना। यहाँ पे जाओगे, इसका रैंक कॉमा इन सब में से, तुरंत एफ फोर करोगे कॉमा वन। वो देखो यहाँ पे वन क्यों लिखते हैं हम, वन का मतलब होता है असेंडिंग ऑर्डर से, ठीक है ना। अगर आप जीरो लिखते हो तो वो डिसेंडिंग आता है।
ये देखो ये भी आ गया। इसको भी हम सॉर्ट एंड फिल्टर में जाते हैं, स्मॉल टू लार्जेस्ट करते हैं। अब देखो फर्स्ट कौन आया जिसने सबसे कम टाइम में रेस पूरी करी, यहाँ पे एक मिनट एक सेकंड वाला आया तो फर्स्ट, एक मिनट दो सेकंड वाला सेकंड, एक मिनट तीन सेकंड वाला थर्ड। ये इस तरीके से हमारा first second third rank formula आ गया, ठीक है ना। फिर भी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर हमारे वीडियो आपको पसंद आ रही है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना।